एक बड़ा सवाल है, क्योंकि देखिए उत्तर प्रदेश की बात कानपुर से हो रही है और कानपुर से आप आते हैं, कानपुर के विकास की बात करें, आपको लग रहा है कि सपनों का कानपुर बन चुका है या अभी बहुत काम होने की जरूरत है? और इसके लिए ठीक है, आपने भी कहा कि देखिए विधानसभा मेरे लिए अपना विधानसभा क्षेत्र प्राथमिकता है और मेरा शहर जरूरी है, तो इसके लिए आप क्या प्रयास कर रहे हैं कि यहाँ पर स्वास्थ्य सुविधाएं बेहतर हो, यहाँ शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर काम हो, रोड कनेक्टिविटी हो, क्योंकि यहाँ उद्योग धंधे छोटी छोटी बहुत सारी इंडस्ट्री है, उनके डेवलपमेंट के लिए निवेशक यहाँ ज्यादा से ज्यादा आए?
नहीं, ये ये बहुत मैं जैसे मैंने आप, आपको पहले कहा कि मैं कानपुर के साथ मेरी प्राथमिकता और उसके ऊपर आपने प्रश्न किया, धन्यवाद आपको। देखिए, कानपुर महानगर आज से 10 साल पहले और आज के कानपुर में फ़र्क है। चाहे सफाई के लिए ले लें, हमारे कानपुर नगर निगम ने, हमारी मेयर ने, हमारे अधिकारियों ने मिलकर सरकार के सहयोग से आज देश में हम तेरहवें नंबर पे हैं। पहले बहुत पीछे होते थे, छियालीसवें पचासवें नंबर के ऊपर होते थे। कानपुर की कनेक्टिविटी अच्छी बनी है, कानपुर के ट्रैफिक व्यवस्था में सुधार हुआ है, कानपुर में इंडस्ट्रियलाइजेशन आगे बढ़ रहा है। और जैसे आपने कहा कि कानपुर सपनों के आपके पूरे, देखिए सपने हमेशा ऊंचे होते हैं और सपनों को आगे आगे चलते रहना चाहिए और पीछे पीछे सपनों का काम करते रहना चाहिए, सपनों को उड़ान सपनों के पीछे। तो कानपुर नगर की जो डेवलपमेंट हर क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में हमारे पास अच्छे हॉस्पिटल्स हैं। आज हमारे दुर्भाग्य से जो विगत दो वर्ष कोविड के बीते, लेकिन कहीं ना कहीं उस दो वर्षों को एक अपॉर्चुनिटी के रूप में भी लेकर स्वास्थ्य सुविधाओं में बहुत सुधार हुआ है। जिसमें दूसरी लहर आई थी, बहुत डरावनी थी, हम तो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं, जनता के बीच में मैं रोज रहा, जनता के बीच में मैंने जाकर काम किया, चाहे ऑक्सीजन से संबंधित हो, मैंने रोज मॉनिटरिंग करी। वो उसके कारण आज काफ़ी सुधार हुआ। मैंने कहा वो दुर्भाग्यपूर्ण समय था वो, उसके कारण मेडिकल सुविधाओं में सुधार है। शिक्षा के क्षेत्र में अभी इसके ऊपर डिबेट हो रही है, दिल्ली वाले कहते हैं हमारी शिक्षा अच्छी है, हमारे प्रदेश कहते हैं अच्छी है हमारी, तो उसके ऊपर हमारे विद्यालयों के ऊपर उनको कैसे सुधार करें, कायाकल्प योजना के अंतर्गत विद्यालयों को सुधार है। पीने के पानी के लिए जो बुंदेलखंड में पानी की, ये माना जाता था कि बुंदेलखंड है तो इसके अंदर पानी नहीं होगा, आज वहाँ भी हर घर नल और हर घर जल प्रारंभ हो गया, वहाँ पर लोगों को पानी मिलना प्रारंभ हो गया। हमारे कानपुर महानगर में जैसे आउटस्कर्ट्स थे, आउटस्कर्ट्स, मेरे को इस बात को कहते हुए तकलीफ होती है कि ये सिटी अनप्लान्ड था, क्योंकि आधे से ज़्यादा आबादी आउटस्कर्ट्स में रहती है और आउटस्कर्ट्स प्लानिंग नहीं हुई वहाँ पचास सालों में, सत्तर सालों में, तीस सालों में। मैं सभी की बात कर रहा हूँ, मैं पॉलिटिकल बातचीत नहीं करना चाहता, सभी लोग प्लान ही नहीं हुआ। जैसे शहरी शहरीकरण बढ़ना है, मैं इस बात के एक डिबेट भी कहूँ चाहूँगा कि आप लोग इसके ऊपर भी डिबेट करिए, जिसमें हम सबको मालूम है कि शहरीकरण होगा। हम कहते हैं कि 2030 तक 40 परसेंट लोग शहर में रहेंगे, तो 2030 तक अगर 40 परसेंट शहर में रहेंगे तो शहर में आने वालों के लिए हमने मकान ई डब्ल्यू एस कितने बनाए, हमने एल I जी कितने बनाए, एम आई जी कितने बनाए, एच I जी कितने बनाए, इसकी सारी की सारी प्लानिंग होनी चाहिए, जो नहीं हुई दुर्भाग्य से। तो जब शहरीकरण होगा और डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ और नगर निगम या आवास विकास परिषद जिनकी जिम्मेवारी है इसको बनाने की, और उन्होंने नहीं बनाया, तो इस प्रकार की अनप्लान्ड कॉलोनीज बनेगी बनेगी।
और वो अनप्लान्ड कॉलोनी जब बन गई, और पिछले अभी नहीं बनी पाँच साल में, पंद्रह साल, बीस साल, तीस साल, चालीस साल में बनी है। मेरी विधानसभा में परिसीमन के बाद जो मुझे क्षेत्र मिला वो लगभग चालीस साल से बसा हुआ था। ना नाली थी, ना नाला था, ना पानी था, ना कोई ड्रेनेज सिस्टम था, ना पीने का पानी था, ना बिजली थी। लोग पैथेटिक कंडीशंस में रह रहे थे और लाखों लोग थे। It is not possible. ये देखिए, कुर्सी के ऊपर बैठकर या किसी ऐसे संवैधानिक पद के ऊपर बैठकर जिसका मैं आदर और सम्मान करता हूँ, जिसका नाम नहीं ले सकता, कहना कि सबको हटा दो ये आसान काम है, सबको बसा कर उनको सुविधा दो ये मुश्किल काम है, और वो मुश्किल काम हम कर रहे हैं।